तो दोस्तों, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवेदन फॉर्म कहां से, कैसे और किस प्रकार भरे, इसके लिए कौन-कौन व्यक्ति पात्र हैं, इस योजना के तहत आपको कितना लाभ और कैसे मिलता है और इसके लिए आपको किन-किन दस्तावेजों की आवश्यकता पड़ने वाली है, यानी पीएम आवास योजना को लेके इस वीडियो में आपको टोटल जानकारी बताने वाला हूं। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं, ये वीडियो देखने के बाद आपको पीएम आवास योजना से जुड़े हुए कोई भी सवाल है आपके दिमाग में इधर उधर वो नहीं घूमेगा। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी राज गुरु जी। तो दोस्तों, पीएम आवास योजना एक केंद्र सरकार द्वारा संचालित योजना है। इस योजना के दो प्रकार हैं, एक है ग्रामीण क्षेत्र के लिए और एक है शहरी क्षेत्र के लिए। हालांकि दोनों ही योजनाओं के जो नियम हैं, पात्रताएं हैं, शर्तें हैं, लगभग लगभग एक जैसी हैं। यहां पर मैं आपको ग्रामीण क्षेत्र के लिए पीएम आवास योजना के बारे में जानकारी देने वाला हूं। अब दोस्तों, पीएम आवास योजना को लेके लोगों के सामने कई तरह के भ्रम पैदा हो रखे हैं और मेरे जैसे काफी ऐसे यूट्यूब क्रिएटर भी हैं जो इस पीएम आवास योजना को लेके आपको भ्रमित भी कर रहे हैं या फिर गलत जानकारी दे रहे हैं, क्योंकि उनका यह कहना है कि आप है ना पीएम आवास योजना के लिए आवेदन कर दो, आपको अच्छा खासा लाभ वो मिलने वाला है, यानी आपके मकान हो बनने वाले। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। यहां पे देखिए बहुत सारी पात्रताएं, बहुत ऐसे नियम हैं, अगर वो नियमों के दायरे में आप आते हो तो ही आप इस योजना का लाभ वो उठा सकते हो। चलिए सबसे पहले तो इस योजना के लाभ आपको बता देता हूं कि इस योजना के तहत है लोगों को क्या-क्या मिलता है और किस प्रकार मिलता है। दोस्तों यहां पे देखिए, इस योजना के तहत एक पक्का मकान है वो गवर्नमेंट के द्वारा बनाकर दिया जाता है और इस मकान की जो साइज होती है वो है 25 वर्ग मीटर। हालांकि पहले इसकी जो साइज थी वो 20 वर्ग मीटर थी। अब यहां पे देखिए, इस योजना के तहत है 1,20,000 रुपए की राशि मैदानी क्षेत्र के लिए दी जाती है और 1,30,000 की राशि पर्वतीय क्षेत्र के लिए दी जाती है। अगर मैं यहां पे मैदानी क्षेत्र की बात करूं, जो समतल मैदान वाले हैं, समतल धरातल वाले क्षेत्र हैं, जैसे राजस्थान है, हरियाणा है, पंजाब है, यूपी है, वगैरह वगैरह। अगर पर्वतीय क्षेत्र की बात करें, जो पहाड़ी इलाके, उन क्षेत्रों में है इस योजना को लागू किया गया है। अब यहां पे देखिए, मैदानी क्षेत्र के अंदर जो सरकार के द्वारा लाभ दिया जाता है तो केंद्र सरकार के द्वारा 60% लाभ दिया जाता है और यहां पे राज्य सरकार के द्वारा 40% लाभ दिया जाता है, यानी 60 और 40 का डिवाइड इसके अंदर किया जाता है। और पर्वतीय क्षेत्र के अंदर यहां पे जो केंद्र सरकार राशि देती है वो 90% देती है और राज्य सरकार के द्वारा 10% की राशि वो दी जाती है। इसके अलावा जो जम्मू कश्मीर वाला एरिया है वहां पर 100% की राशि है केंद्र सरकार के द्वारा दी जाती है। अब ये जो राशि है ना 1,20,000 या फिर 1,30,000 की, तो ये आपको 2-3 किस्तों में है, डायरेक्ट आपके बैंक खाते में आने वाली है। अब इसके साथ साथ यानी पीएम आवास योजना के साथ साथ आपको अतिरिक्त लाभ भी मिलता है। कौन कौन से? यहां पर एक तो देखिए जो स्वच्छ भारत मिशन है, इस योजना के तहत आपको शौचालय बनाने के लिए 12,000 रुपए अतिरिक्त मिलेंगे। इसके साथ साथ यहां पे देखिए आपको एलपीजी गैस है वो बिल्कुल फ्री मिलेगी, यानी यहां पे है पीएम उज्ज्वला गैस सिलेंडर योजना ना, उसके तहत एक तो कनेक्शन तो आपको फ्री में मिल जाएगा, उसके बाद जो गैस सिलेंडर पे आपको सब्सिडी दी जाती है वो भी आपको मिल जाएगी। और इसके अलावा भी बहुत सारे समय समय पे सरकार के द्वारा लाभ है वो दिए जाते हैं। तो कुछ बेसिक से ये लाभ हैं जो इस योजना के तहत है आम व्यक्तियों को वो मिलते हैं। चलिए अब इसकी पात्रता और शर्तें नियम बता देता हूं कि इस योजना का लाभ है वो कौन-कौन व्यक्ति उठा सकता है और कौन-कौन व्यक्ति नहीं उठा सकता है। और सबसे बड़ा लफड़ा है वो यहीं से आता है, यहीं से उसकी शुरुआत होती है। तो ध्यान से समझ लीजिएगा और इधर उधर भटकिएगा मत। देखिए इसके अंदर सबसे पहले ऐसे जो व्यक्ति हैं जो बेघर हैं, बेघर का मतलब है जिनके मकान नहीं है, तो वो इसके लिए पात्र हैं। आपके जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, इस योजना के लिए कोई भी कैटेगरी या किसी भी जाति के लोग हैं वो आवेदन कर सकते हैं, SC, ST, OBC, general category के, लेकिन ये पात्रता उनके पास होनी चाहिए, यानी उसके पास मकान नहीं होना चाहिए। अगर मकान है, एक या दो मकान चल सकते हैं, लेकिन उसके चारों तरफ है पक्की दीवार नहीं होनी चाहिए, यानी कच्चा मकान होना चाहिए, टपरी होनी चाहिए, टिन सेट होनी चाहिए। अगर ये आपके पास है तो आप इसके लिए पात्र हैं। इसके साथ साथ आपके परिवार के अंदर 16 से लेके 59 उम्र का कोई भी है वयस्क नहीं होना चाहिए, यानी सारे के सारे बुढ़े होने चाहिए या फिर बच्चे होने चाहिए, ठीक है। और इसके साथ साथ आपके परिवार के अंदर जिनकी उम्र 25 वर्ष से अधिक हो चुकी है तो भैया वो साक्षर नहीं होना चाहिए, यानी पढ़ा लिखा नहीं होना चाहिए। यदि वो पढ़ा लिखा है तो इस योजना के लिए पात्र नहीं होगा। इसके साथ साथ इस योजना के अंदर जो शारीरिक विकलांगता है, विकलांग लोग हैं, उनको पहले प्राथमिकता दी जाएगी, बशर्ते यदि उसके पास पक्का मकान नहीं हो। इसके अलावा जो मनरेगा यानी नरेगा का जिनके पास जॉब कार्ड है वो भी इसके लिए पात्र है। और इसके अलावा आपके घर परिवार के अंदर दुपिया तीपिया और चौपिया वाहन नहीं होना चाहिए, यानी मोटरसाइकिल है, कोई गाड़ी है, ये नहीं होनी चाहिए। अगर ये हैं तो आप इसके लिए पात्र नहीं होंगे। और इसके साथ साथ आपके घर के अंदर कोई भी कृषि यंत्र नहीं होना चाहिए, चाहे वो तीन पहिया का हो या फिर चार पहिया का हो, यानी ट्रैक्टर वगैरह वगैरह नहीं होने चाहिए। अगर हैं तो इसके लिए आप पात्र नहीं हो। और इसके साथ साथ आपके परिवार के अंदर यहां पे पचास हजार या फिर इससे अधिक का केसीसी कार्ड नहीं होना चाहिए, यानी किसान क्रेडिट कार्ड नहीं होना चाहिए। अगर पचास हजार से अधिक है तो आप इसके लिए पात्र नहीं हो। इसके साथ साथ आपके घर परिवार में कोई भी सरकारी नौकर नहीं होना चाहिए, कर्मचारी नहीं होना चाहिए। और इसके साथ साथ आपके घर परिवार के अंदर कोई भी सदस्य है वो प्रति माह दस हजार तक की यहां पे कमाई नहीं करता हो, यानी दस हजार नहीं कमाता हो तो इसके लिए आप पात्र नहीं होगे अगर वो कमाता है तो, ठीक है ना। इसके साथ साथ आपके घर परिवार में ना तो लैंडलाइन फोन होना चाहिए, ना ही आपके घर में रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज होना चाहिए। और इसके साथ साथ आपके पूरे परिवार के सदस्यों की ढाई एकड़ से है सिंचित भूमि नहीं होनी चाहिए। अगर ये सारी चीजें आपके पास नहीं हैं तो आप इसके लिए पात्र हो, अगर हैं तो आप इसके लिए पात्र नहीं हो। इस बात को है गौर करके सुन लेना, कान खोल के वो सुन लेना, नहीं समझ में आई है तो वीडियो दोबारा वो देख लीजिएगा। अब इस योजना को लेकर है मुझे काफी हंसी आ रही है, और हंसी इसलिए आ रही है, देखिए इसमें पात्रता तो इतनी रख दी है, इसके लिए जो गरीब परिवार है, आम जनता है, वो इसके लिए पात्र ही नहीं। हालांकि ठीक है, आवास योजना ठीक है उन गरीब लोगों के लिए जिनके पास अपना खुद का घर नहीं है, जिनके पास अपनी खुद की जमीन नहीं है, भूमि नहीं है, उनके लिए। और एक और शर्त आपको बता रहा हूं यहां पे, देखिए ऐसे भूमिहीन जो किसान है ना, जिनके पास भूमि नहीं है, जमीन नहीं है, वो इसके लिए पात्र हैं। जो यहाँ पे देखिए रोजाना मजदूरी करते हैं ना, रोजाना कमा के लेके आते हैं ना, तो इस प्रकार के लोग इसके लिए पात्र हैं। तो ये सारी जो पात्रताएं रखी है वो भैया मामला तो इधर उधर हो रखा है। तो यहां पे मेरे ख्याल से है तकरीबन तकरीबन पिचानवे परसेंट लोग हैं इस योजना के लिए पात्र ही नहीं। आशा रखता हूं इतनी बात आप जरूर समझ गए होंगे। चलिए अब इसके दस्तावेजों की बात आपको बता देता हूं। अगर अब यहां पे इसके लिए आप पात्र हो तो आपको कौन कौन से दस्तावेजों की आवश्यकता है। काफी सारे लोगों को तो यहां पे दिल ही टूट गया है मेरी तरह, हालांकि मेरे को बताने में भी यहां पे है काफी यहां मशक्कत करनी पड़े। क्या बताऊं अब इस योजना के लिए तो सभी लोगों के लिए है वो पात्र ही तो नहीं है ना। तो चलिए खैर कोई बात नहीं, हमें तो जानकारी देनी होती है। तो इसमें एक तो जो भी मेंबर होगा, जो भी सदस्य होगा, और ये जो ग्रामीण आवास योजना है इसके अंदर जो महिला ही आवेदक है वो कर सकते हैं, हालांकि पुरुष भी कर सकते हैं, लेकिन उनके परिवार की कंडीशन को देखते हुए।
तो यहाँ पे एक तो आधार कार्ड है, बैंक की पासबुक है, जमीन से संबंधित दस्तावेजों की आवश्यकता पड़ेगी और नरेगा का जो जॉब कार्ड है, फोटो है, मोबाइल नंबर है, जाति मूल निवास है, राशन कार्ड है, इन दस्तावेजों की आपको यहाँ पे आवश्यकता पड़ने वाली। अब अगर अपना आवेदन की बात करें तो आवेदन आप कैसे भरोगे, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने बताया कि दो तरह की योजना है, ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के लिए। तो शहरी क्षेत्र के लिए तो ऑनलाइन आवेदन शुरू हो रखे हैं, ऑनलाइन भर सकते हैं कोई भी कैंडिडेट, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र के लिए इस योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रोसेस शुरू नहीं हो रखी है ऑल ओवर इंडिया के अंदर। तो इसके लिए आपको यहां पे ऑफलाइन आवेदन ही करना पड़ेगा। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये एक ऑफलाइन आवेदन का प्रारूप है जो कि मेरे द्वारा वो तैयार किया गया है। अब ये आवेदन फॉर्म भर के आपको संबंधित अपनी जो ग्राम पंचायत है, ग्राम पंचायत का जो भी प्रधान है या फिर जो ग्राम सेवक है उनको यहां पे देना है। संबंधित जो भी दस्तावेज मैंने आपको बताए, सभी जो दस्तावेज हैं उन पर अपने हस्ताक्षर होना जरूरी है और सबकी फोटो प्रति होना जरूरी है, ठीक है ना। इसके साथ साथ यहां पे देखिएगा, जब भी आप यहां पे ग्राम सेवक को ये आवेदन करोगे तो इसके साथ आपको अपने आधार अथोराइजेशन को एक स्व घोषणा प्रमाण पत्र भी देना पड़ेगा कि भैया मेरे आधार से जुड़ी जानकारी है, इस PM Awas Yojana के साथ वो लिंक कर सकते हैं, ऐसा एक प्रमाण पत्र आपको देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये आवेदन का जो प्रारूप है और ये जो अतिरिक्त जो शपथ पत्र है वो हमारी वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। हमारी साइट का नाम है RAJ GURU JI dot com. तो यहाँ पे आपको गवर्नमेंट योजना के एक मेनू मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना और नीचे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको ये फॉर्मेट है वो मिल जाएगा, आराम से वो डाउनलोड कर लीजिएगा और संबंधित अपनी ग्राम पंचायत में है आप जमा करवा दीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा आवेदन प्रारूप को लेकर। देखिए ये जो प्रारूप तैयार किया गया है, यहाँ पे जो आवास योजना है उसके नियमानुसार मेरे द्वारा खुद के द्वारा तैयार किया गया है। लेकिन यहाँ पे देखिए मेरे देखने में ऐसा आया है कि अलग-अलग जो क्षेत्र होते हैं, अलग-अलग एरिया होते हैं, तो वहां की ग्राम पंचायत के द्वारा या पंचायत समिति के द्वारा अपने खुद के जो प्रारूप हैं आवेदन फॉर्म के वो तैयार कर रखे हैं। तो मैं आपको यहाँ पे राय देना चाहूंगा कि आप उस ग्राम पंचायत से संपर्क कीजिएगा और वहीं से आप है ऑफलाइन आवेदन वो ले लीजिएगा, ठीक है ना। फिर वो आवेदन आप जमा करवा दीजिएगा। अब इसके बाद क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आपने तो ऑफलाइन आवेदन जमा करवा दिया, इसके बाद यहाँ पे संबंधित ग्राम पंचायत का जो भी प्रधान है आपके आवेदन फॉर्म को ऑनलाइन करेगा और ऑनलाइन करने के बाद आपकी जो भी पात्रताएं हैं उनकी जांच होगी। यदि जांच में सही पाया जाता है तो फॉर्म को अप्रूव कर दिया जाता है और फॉर्म को अप्रूव होने के बाद जो पैसे हैं वो आपके बैंक अकाउंट में दो तीन किस्तों में आएंगे। अब बारह महीने से पहले पहले है, अधिकतम इसका जो समय है वो बारह महीने का है। इस समय में जो भी निश्चित एरिया दिया गया है उस एरिया में है आपको यहाँ पे अपने मकान हो बनाने पड़ेंगे, किसी भी राजमिस्त्री की सहायता वो लेते हुए। इसके अलावा जब भी इस योजना के लिए आप पात्र हो जाओगे तो शौचालय के लिए भी आप आवेदन कर सकते हो, अलग से आपको बारह हजार रुपए है वो भी मिल जाएंगे। तो ये एक बेसिक सा प्रारूप है, बेसिक सी जानकारी है। आशा रखता हूं कि आप है इस योजना के बारे में अच्छी तरह से वो समझ गए।
अगर इस योजना से जुड़े आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप कमेंट करके वो बता सकते हैं। और इसके अलावा जो शहरी योजना है इसके लिए भी हमारी अलग से वीडियो आने वाली है। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।